ओके, तो नमस्कार दोस्तों, अ, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो पुरानी वीडियो में जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमारी एक पूरी सीरीज़ चल रही है जो है कि व्हीकल डायग्नोसिस को लेकर, और व्हीकल डायग्नोसिस में हमारी पहले टोटल चार वीडियो अभी तक आ चुकी हैं। तो उन चार वीडियो में आप देखेंगे कि बहुत ही अलग-अलग टॉपिक्स को और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हमने कवर किया है। वैसे ही आज का टॉपिक हम लोग लेकर आए हैं जो कि ऑटोमोबाइल डायग्नोसिस का या ऑटोमोबाइल इलेक्ट्रॉनिक का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, और ये वो पार्ट है जिसमें मैक्सिमम लोगों को समझ में नहीं आता है क्या करना चाहिए। और वो क्या होता है, CAN BUS यानी Control Area Network। अब देखिए CAN BUS जो है ना, CAN BUS, अ, अभी तक हमारे टेक्नीशियंस के लिए बहुत ज़्यादा सर का दर्द बना हुआ है, क्योंकि समझ में नहीं आता है कैसे उसको चेक किया जाए, कैसे लाइन समझी जाए। तो उसको आज हम लोग डिटेल में समझेंगे। मैं आपको उसी के साथ साथ गाड़ियों में किस तरीके से मैपिंग किया जाता है कैन की पूरी की पूरी, अ, वायरिंग को, और उसको कैसे आइडेंटिफाई करना है, कैसे टेस्ट करना है, वो भी मैं आप लोगों को इस पूरी वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो आप लोगों को क्या करना है, अंत तक बने रहना है, वीडियो को बिल्कुल भी बीच में ना तो स्किप करना और ना ही बीच में छोड़ के जाना, because ये वीडियो आप पूरी नहीं देखेंगे तो कैन आपको समझ में नहीं आने वाला है। दूसरी चीज, ये कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है। तो कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल बाकी के जितने भी हमारी, अ, वायरिंग सिस्टम होती है उनसे पूरी तरह अलग काम करता है ये, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि लास्ट तक आपको बने रहना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, जैसे कि अभी हम लोग देख रहे हैं कि धीरे-धीरे गाड़ियों का जो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होते जा रहा है। पहले क्या था, पहले जब स्टार्टिंग में EFI system आना शुरू हुए थे उस वक्त कार के अंदर सिर्फ एक सिंगल कंट्रोल मॉड्यूल होता था, वो होता था इंजन कंट्रोल मॉड्यूल ECM। उसको कम्युनिकेट करने के लिए यानी diagnose करने के लिए हम लोग कैन या फिर के की लाइन की इस्तेमाल किया करते थे। लेकिन कैन जैसे जैसे हमारी गाड़ियों के अंदर अलग-अलग पूरे, अ, फीचर्स ऐड होते जा रहे हैं गाड़ियों में, तो आपने देखा ही होगा कि आज एक बेसिक से बेसिक गाड़ियों में भी बहुत सारे फीचर्स आते हैं। अब उन फीचर्स में क्या होता है, पहले होता है आपका एमिशन कंट्रोल फीचर्स होते हैं, इंजन के कंट्रोल फीचर्स होते हैं, फिर सेफ्टी फीचर्स होते हैं, फिर कंफर्ट फीचर्स होते हैं। इन सभी को अलग-अलग कंट्रोल मॉड्यूल के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। अब ये कंट्रोल मॉड्यूल जो अलग-अलग कंट्रोल किए जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं सिस्टम एक दूसरे के साथ में कनेक्टेड होते हैं और उनको एक दूसरे से जानकारी की ज़रूरत पड़ती है, और वही जानकारी देने का काम करता है CAN BUS। Starting में जब इंजीनियर्स ने हमारे कार्स में इंजन आया तो इंजन हमारा कार का हार्ट होता है, उसके बाद ECM आया तो ECM हमारे कार का ब्रेन है, और तीसरा जो ये सिस्टम है CAN BUS, ये हमारे कार का नर्वस सिस्टम है। नर्वस सिस्टम जो कि सारी जानकारी एक दूसरे के साथ शेयर करने का काम करता है। तो ये है बेसिक, समझ लीजिए कैन होता क्या है। मैं अपना स्क्रीन पे आपको लेके चलता हूँ। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे दोस्तों देख ही पा रहे होंगे कि ये हमारा कैन का Control Area Network, full form होता है कैन का Control Area Network, और यहाँ पे ये देखिए कुछ इस तरीके से आपका एक सेंट्रल कंट्रोल नेटवर्क है, यहाँ पर Control Area Network में आप देख पा रहे हो, और ये सारे कंट्रोल मॉड्यूल जो है इसके साथ जुड़े हुए हैं, ना कि डायरेक्टली आपस में जुड़े हुए हैं। तो Control Area Network के पास सभी की जानकारी पहुंचती है और फिर Control Area Network यानी कैन ही आपकी सारी जानकारियों को एक दूसरे के साथ में भेजने का और रिसीव करने का काम करता है। इससे क्या होता है, दो फायदे होते हैं। पहला तो हर कंट्रोल मॉड्यूल को एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करने के लिए किसी भी वायर की या नए लूम की ज़रूरत नहीं पड़ती है, दो वायर के लूम में ये सारा कनेक्शन बन जाता है। ठीक है, दूसरा फायदा ये, क्योंकि ये कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है तो इसमें किसी भी तरीके का इनपुट या आउटपुट नहीं होता है, इसके अंदर मैसेज बिल्ड होता है, वो मैसेज ही सब जगह पर जा रहा है, तो इनपुट और आउटपुट नहीं है। इस कारण से क्या है कि आपकी सेफ्टी रीजंस भी बहुत बढ़ जाते हैं Control Area Network में। अब let's say कि हम लोग अगर एक दूसरे कंट्रोल मॉड्यूल को साथ में कनेक्ट कर देते हैं दो वायर से कम्युनिकेशन बनाने के लिए, तो वो कम्युनिकेशन बनाने के दो ही तरीका होगा, इनपुट या आउटपुट। अब इनपुट आउटपुट में अगर कहीं पे कुछ गलती हो गई तो वो सेफ्टी के मामले में भी सही नहीं है और उसमें कंट्रोल मॉड्यूल खराब होने के भी चांसेस होते हैं। यहाँ पर क्या है, Control Area Network की वजह से कोई भी कंट्रोल मॉड्यूल में कोई खराबी नहीं आ सकती। जो भी खराबी आती है उस पर्टिकुलर कंट्रोल मॉड्यूल के कैन लाइन में खराबी आती है। ओके, तो ये फायदा है। अब जैसे कि ये पिक्चर में आप देख ही पा रहे होंगे कि यहाँ पर आपको आ, ये नर्वस सिस्टम है, जैसे हमारा ह्यूमन बॉडी का नर्वस सिस्टम होता है जो हमारी रीढ़ की हड्डी के साथ जुड़ा होता है, जिससे सारी इंफॉर्मेशन जो है ब्रेन तक पहुंचती है और ब्रेन आगे का काम करता है। उसी तरह से कैन से मिली हुई जानकारी कंट्रोल मॉड्यूल के साथ में हम आगे कार को सही तरीके से चलाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब देखिए कैन को गाड़ी में आपको अगर पहचानना है कि कैन की वायर कैसी होती है तो बहुत, हालांकि आपको ये सारा पता ही होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको सिर्फ यहाँ पर रिपीट कर देता हूँ। तो कैन में दो वायर होते हैं, कैन हाई और एक कैन लो का। इनमें दोनों ट्विस्टेड वायर होते हैं। सबसे पहली इंफॉर्मेशन क्या है कि दोनों ट्विस्टेड वायर होते हैं, आपस में लपेटे हुए वायर होते हैं, और दोनों मिल मिलाकर आपके कैन हाई और कैन लो मिलाकर पांच वोल्टेज बनाते हैं। तो पूरा जो मैसेज कंस्ट्रक्ट होगा वो पांच वोल्टेज में होगा। ठीक है, ये चीजें आपको याद रखनी है। किसी भी कंट्रोल मॉड्यूल में अगर वो कैन के साथ कनेक्टेड है तो आपको दो वायर मिलेंगे। अगर हम लोग आगे फ्यूचर की बात करें तो देखिए फ्यूचर में क्या है, फ्यूचर में कैन के जरिए बहुत सारी चीज़ें पॉसिबल है। हम जो बात कर रहे हैं कनेक्टेड कार्स की, इंटरनेट कार्स की या ऑटोमेटेड कार्स की, ये सारा पॉसिबिलिटी सिर्फ और सिर्फ कैन के जरिए है, क्योंकि कैन से मिली हुई जानकारी को लेकर ही आपका कंप्यूटर प्रोसेस करके आगे का काम कर सकता है। और कैन एक सिंगल नेटवर्क के जरिए मल्टीपल कंट्रोल मॉड्यूल के साथ में कनेक्शन बना के आपको दे देता है। रॉबर्ट बॉश ने इसको बनाया था, तब से लेकर इसमें बहुत सारी डेवलपमेंट हुई है। अभी तक अनफॉर्चुनेट बात यह है कि 2023 में भी हमको बेसिक कैन एक्सप्लेन करना पड़ रहा है अपने टेक्नीशियंस को, लेकिन अभी उससे भी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स, जब शुरू हुआ था उस वक्त हार्डली टू बिट का मैसेज होता था, आज पाँच एमबी तक का मैसेज पहुंच गया है। इसी के साथ साथ जो कॉम्प्लेक्स कम्युनिकेशंस बिल्ड हो रहे हैं आपके, वो बहुत ही स्ट्रांग लेवल पर हो रहे हैं। प्लस आपका जो कैन है वो अभी अकेला नहीं रह गया है, कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल अब मल्टीपल प्रोटोकॉल्स हो गए हैं, जिसमें कैन आता है, लिन आता है, मोस्ट आता है, आ, साथ ही के साथ ईथर ईथरनेट आता है जो आपके प्रोग्रामिंग के लिए यूज होता है। तो ऐसे मल्टीपल हो गए हैं। अब उनको कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है, उस पर काम कैसे किया जाता है, वो आगे हम लोग आपको बताएंगे। ठीक है, तो देखिए किसी भी कैन के बेसिक तीन कंपोनेंट होते हैं, एक कंट्रोलर होता है, ट्रांसीवर होता है और ट्रांस, ट्रा, टर्मिनेटिंग रेसिस्टर होता है। ये तीन बेसिक उसके कंपोनेंट होते हैं। यहाँ पे आप पिक्चर के जरिए देख सकते हैं। एक कंट्रोलर है जो आईसी होगी। आ, अब क्या कैन की ना दो तरीका होता है। पहला कि अगर आप बेसिक गाड़ी, पुरानी गाड़ियां देखेंगे तो सारी कंट्रोलिंग जो है कैन की वो होती थी वाया ECM. ECM के अंदर एक सर्किट होता था कैन का, उसी के जरिए कम्युनिकेशन होता था, या तो ECM में होता था या किसी और कंट्रोल मॉड्यूल में सर्किट होता था। अब क्या है, अब गाड़ियों के अंदर क्योंकि फीचर इतने ज़्यादा हो गए हैं तो एक सेपरेट कंट्रोल मॉड्यूल can के लिए आने लगा है, तो उसमें भी आपको ये बेसिक कंपोनेंट मिलेंगे। तो सबसे पहले कंट्रोलर, कंट्रोलर आईसी रहेगी आपकी। उसके बाद ट्रांसीवर होता है। ट्रांसीवर में क्या है, ट्रांसफर एंड रिसीवर, ये जो रिसीव भी कर सकता है और ट्रांसफर भी कर सकता है, इस तरीके का एक आईसी उसके अंदर होता है। उसके बाद होता है टर्मिनेटिंग रेसिस्टर। अब ये रेसिस्टर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, मैं आगे आप लोगों को समझाऊंगा क्यों। ठीक है, तो बस का एक सवाल आता है सब लोगों को कि भाई बस क्या होता है। तो बस बेसिकली ये आप देख सकते हो जो लाइंस होती हैं हमारे बोर्ड के ऊपर जो आपने देखा है उनको हम बस बोलते हैं। अब देखिए ये जो है ना, इससे आपको इतना आइडिया आ गया कि can basically है क्या। सबसे पहली कुछ चीजें आपको याद रखनी है। टर्मिनेटिंग रेसिस्टर 120 ओम्स का होता है। उसके बाद आपकी जो वोल्टेज होगी दोनों वायर में मिलाकर 5 वोल्टेज आनी चाहिए। कैन की वायर को पहचानने का तरीका, दोनों वायर आपस में लपेटी हुई होती हैं। तो ये तीन चीजें आपको याद रखना है। पहला, वायर को कैसे पहचानेंगे, दूसरा वोल्टेज कितनी आती है, और तीसरा रेसिस्टेंस कितना होता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको बेसिक कैन के बारे में आइडिया आ गया होगा। अब मैं क्या करता हूँ कि कैन की वायरिंग किस तरह से मैप की जाती है गाड़ियों के अंदर, वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। लास्ट में आपको मैं बोनस टिप्स भी दूंगा कि कैन की प्रॉब्लम आए तो कैसे आइडेंटिफाई किया जाए। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक सूचना देना चाहता हूँ। हमारे जितने भी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स चल रहे हैं उनमें बहुत ही ज़्यादा डिस्काउंट चल रहा है फीस के ऊपर। अगर आप लोगों में से कोई भी ज्वाइन करना चाहता है तो ये सही समय होगा, आप अपनी सीट बुक कर सकते। आपको जो भी इंफॉर्मेशन, जो भी ट्रेनिंग चाहिए उसको लेकर आप नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में बाकी चीज़ें हमारी डिटेल आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों देर मत लगाइए, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में बहुत ही ज़्यादा ड्रामेटिक शिफ्ट चल रहा है टेक्नोलॉजी को लेकर। जितना जल्दी आप उसके लिए ट्रेन हो जाएंगे आगे आपको उसमें फ़ायदा ही होगा। Thank you so much. Video पे वापस कंटिन्यू करते हैं। तो ये जो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये मेरे पास में एक आपका जो महिंद्रा की एक्स you we seven hundred का लेटेस्ट मॉडल का कैन का कंप्लीट आपको लेआउट मिलेगा। लेआउट में क्या है कि किस तरह से कैन की वायरिंग को या फिर सिस्टम को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है और कितने टाइप ऑफ यहाँ पर आपको कैन देखने के लिए मिलेंगे वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको जो है ना सबसे, जैसे मैंने बोला कि अभी जो नई गाड़ियां आ रही है उनके अंदर कंट्रोल मॉड्यूल कैन का सेपरेट दे दिया गया है। तो ये जो फर्स्ट ऊपर आप देख रहे हैं ये है महिंद्रा गेटवे मॉड्यूल। तो एमजीएम यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये महिंद्रा गेटवे मॉड्यूल यहाँ पर लगा दिया गया है। ठीक है, अब इससे ही सारी मैपिंग होगी। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे एक जो कनेक्शन है, यानी दो वायर का एक कनेक्शन आपको दिख जाएगा, वो कहां पर, आपके डायग्नोस्टिक कनेक्टर के अंदर। तो डायग्नोस्टिक कनेक्टर कौन सा, आपका जो ओबीडी 16 पिन का ओबीडी होता है उसके अंदर ये कनेक्शन गए हैं। इसके बाद में देखिए एक पूरा का पूरा एडास कैन है। एक्सयूवी सेवन हंड्रेड में एडास ऑलरेडी है, आप लोगों को पता ही है। तो एडास के कितने सिस्टम हैं जो सेपरेट किए गए हैं, उसमें आपको देखो फ्रंट रेडार मॉड्यूल हो गया एफआरएम, फ्रंट कैमरा मॉड्यूल हो गया एफसीएम और ईपीएस कंट्रोल मॉड्यूल है, यानी कि power steering, electronic power steering. यहाँ पे ये दो वायर आप देख सकते हैं कि तीनों कंट्रोल मॉड्यूल में गए हैं आपके एमजीएम गेटवे से। इसी के साथ साथ दोस्तों दूसरा फ्रंट कैमरा में भी गया हुआ है और ईपीएस में भी गया हुआ है। अब यहाँ पे देखिए एक नोटिस है, ये एडास का कंप्लीट सेपरेट कैन गया हुआ है जिसकी एक सेपरेट लाइन निकली है और आगे जाके वो ज्वाइन हुआ है। लेकिन यहाँ पे एक चीज और नोटिस करेंगे, ये जो पिंक लाइन आपको दिखाई दे रही है ना, ये प्राइवेट कैन की है। ठीक है, अब देखेंगे कि ये कंट्रोल मॉड्यूल कैन का कनेक्टेड है इस वाले पूरे कैन सिस्टम से और ये पिंक कलर का एक और एक लाइन एफआरएम से एफसीएम में कनेक्टेड है और ये कंप्लीट सेपरेट है। अब समझ लीजिए कि ये वायर अगर कट हो जाती तो क्या होगा, front module, front radar module का और कैमरा मॉड्यूल का कम्युनिकेशन आपस में बंद हो जाएगा, आपका एडास बंद हो जाएगा। इसके बाद देखिए दूसरा सर्किट है वो है हमारा पावर ट्रेन यानी इंजन का, इंजन और ट्रांसमिशन का। अब इसमें क्या है देखिए, आपका सबसे पहले क्या है इलेक्ट्रॉनिक इंजन मैनेजमेंट सिस्टम, इसके बाद एयरबैग, ईपीएस, एडास, ईपीबी। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि EPS plus ADAS plus EPB, electronic power brake, ये सब कनेक्टेड है एक वायर से, ग्रीन कलर के कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल से वापस से आपके एडास कैन के साथ में। तो इंजन भी कनेक्टेड है आपका, इंजन भी कनेक्टेड है एडास के साथ और साथ ही के साथ ईपीएस भी कनेक्टेड है एडास के साथ में।
इस तरह से आपका क्या हुआ कि गेटवे के जरिए मैंने ये सेपरेट मॉड्यूल होने के बावजूद भी मैंने एडास को इंजन के साथ में यानी पावर ट्रेन सिस्टम के साथ में कम्युनिकेट कर दिया। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे कम्युनिकेटेड है, तो देखिए ये जो लाइन आपको जाते हुए दिखाई दे रही है ब्लैक कलर की, ये ब्लैक कलर की लाइन जब भी किसी के साथ एक सिंगल इसमें कनेक्टेड होती है तो सारा कम्युनिकेशन इंटरकनेक्टेड हो जाता है। ओके, जब भी जिसको जैसी जानकारी चाहिए वो उससे ले सकता है। अब इसके बाद में देखिए ट्रांसमिशन कंट्रोल मॉड्यूल है, पीकेई है आपका पैसिव की एंट्री, इसके बाद ESCL है, ये आपका इलेक्ट्रॉनिक स्टीयरिंग कॉलम लॉक का कंट्रोल मॉड्यूल है। अब यहाँ पे एक चीज देखिए, इंजन मैनेजमेंट सिस्टम आपका और दो तरीके से जुड़ा हुआ है दूसरे सिस्टम के साथ। तो पहला जो पिंक वाला आपको दिखाई दे रहा है ये प्राइवेट कैन वन है। आपने यहाँ इस तरफ देखा प्राइवेट कैन टू और ये प्राइवेट कैन वन, ये नॉक सेंसर के साथ। अब क्या हुआ है, बी एस सिक्स में ये डीजल गाड़ी का है, तो बी एस सिक्स में जो डीजल के लिए नॉक सेंसर लगाया गया है वो खुद का एक कंट्रोलर के साथ में आता है। तो उस कंट्रोलर के साथ में कम्युनिकेट बना करने के लिए हमने एक बेसिक लेवल का यानी लो स्पीड वाला आ, कैन जो है यहाँ पे कनेक्ट किया है। इससे क्या है कि जो मेन कैन की लाइन है उसके ऊपर कंप्लीट लोड नहीं पड़ता। इसी के साथ आपका EWP के साथ में ब्लू लाइन जो आपको दिखाई दे रही है लिन की लाइन है। लिन जो है वो सिंगल वायर कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल होता है जिसमें 12 वोल्टेज सप्लाई आती है। ठीक है, इस तरह से ये पूरा लेआउट जो है आपका हो गया पावर ट्रेन का। अब पावर ट्रेन में आपको पता चल गया कौन सी चीजें किसके साथ कनेक्टेड है। इसके बाद आता है आपका ये देखिए बॉडी कैन. अब बॉडी कैन में आप देखेंगे कि एक मेन कैन की वायर, ये हाई स्पीड कैन है, ब्लैक वाला जो है वो हाई स्पीड कैन है। हाई स्पीड की कैन जो है वो आपकी Intelli command centre, ICC, CCM, DATC, ECU, DATC control panel, MBFM। MBFM में देखो आपका ये RLL है, RLS है, सनरूफ हो गया आपका, पावर विंडो हो गए, रिवर्स पार्किंग असिस्टेंस हो गया, हेडलैम्प है, और इसी के साथ MBFM directly आपके हेडलैम्प और आपका seat control module, flush door, wireless charger के साथ में कनेक्टेड है। अब आप देखो कि आपका जो वायरलेस चार्जर है वो भी कम्युनिकेट कर रहा है आपके कैन के साथ। तो आप सोचेंगे कि वायरलेस चार्जर की क्या जरूरत है। आपने देखा ही है कि अभी आपको जो भी एरर है ना वो स्क्रीन पे दिखाई दे जाते हैं। अब वो स्क्रीन पे क्यों दिखाई दे रहे हैं उसका रीजन यही है क्योंकि कैन के जरिए हर एक कंट्रोल मॉड्यूल जुड़ा हुआ है। तो जब भी उस कंट्रोल मॉड्यूल में एरर आता है ना तो दूसरा आपका जो स्क्रीन है वो बता सकती है कि भाई कहाँ पे प्रॉब्लम एग्जैक्टली। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। तो देखिए आपने बॉडी देखा, बॉडी में जितने भी फंक्शंस होते हैं वो ज्यादातर कंफर्ट रिलेटेड फंक्शंस होते हैं। ठीक है, तो ये आपके कंफर्ट रिलेटेड फंक्शंस यहाँ पर आ गए। अब देखिए इसके बाद में एक जो पूरा का पूरा सिस्टम है वो है मल्टीमीडिया का। तो आपने जैसा अभी देखा कि वायरलेस चार्जर का ये कनेक्शन बॉडी के साथ है, यानी MBFM के साथ में कनेक्टेड है वाया कैन. हालांकि ये है वो इंडिपेंडेंट, लेकिन क्योंकि वो गेट अपना गेटवे के साथ या कैन के साथ भी कनेक्टेड है, तो उस केस में आपको ये जो मल्टीमीडिया है, मल्टीमीडिया यानी आपका जो सेंटर कंसोल है जहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है, आप गाने वाने चलाते हैं, वहाँ पे देखिए ऑडियो एम्पलीफायर, एसवीएस यानी सर्विस इंडिकेशंस और सिल्वर बॉक्स जो आपका मेन पूरा यूनिट है, उसके साथ में ये सारी जानकारी शेयर की जाती है। और इसी वजह से आपका जो डैशबोर्ड है आज के टाइम पे इतनी सारी जानकारी को आपको सामने दिखा सकता है। ठीक है, तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये आपको समझ में आ गया होगा। देखिए कैन को स्टार्टिंग में समझना थोड़ा मुश्किल हो गया है, तो मैं आपको यही बोलूँगा कि ये वीडियो को है ना आप चाहिए तो रिपीट करके देखिए। ठीक है, आप यूट्यूब में एक सेटिंग होती है जिसमें आप वीडियो को स्लो करके भी देख सकते हैं, वो करके देखिए, लेकिन इसको देखिए जरूर अच्छे से। अच्छा, इसमें क्या है, नीचे दिया हुआ देखिए ब्लैक कलर का जो आपका हाई स्पीड कैन है, प्राइवेट कैन और ये कैन टू, ये दोनों लो स्पीड कैन है। इसके बाद लिन आ गया ब्लू कलर का और ये रिडंडेंट कैन है। रिडंडेंट can basically use किया जा रहा है दो कैन के सिस्टम को आपस में कम्युनिकेट करने के लिए, यहाँ पे ये हो रहा है। ठीक है, तो देखिए अब यहाँ पे मैंने क्या किया है ना कि मैंने पावर ट्रेन का जो लेआउट था वो मैंने निकाला हुआ है, किस तरीके से उसको मैप किया गया है। अब ये आपने जो देखा वो लेआउट था, ये एक्चुअली वायरिंग डायग्राम है। तो ये वायरिंग डायग्राम किस तरह मैप किया है वो हम लोग यहाँ पर देख लेंगे। अब देखिए ये जो सिंबल आपको दिखाई दे रहा है, अगर आप मेरा कर्सर देख सकते हैं, ये वाला जो सिंबल है, ये वाला, ये वाला सिंबल है आपका, ये दर्शाता है कि वायर्स जो है वो आपस में ट्विस्टेड है। ठीक है, इसी के साथ साथ यहाँ पे कलर आपको दिखेगा grey and yellow, grey and yellow. Almost सारी वायर जो है एक्सयूवी सेवन हंड्रेड के इसमें कैन की वो ग्रे येलो में दी गई है, तो वो एक अच्छी बात है कि आप वो भी पहचान सकते हैं। लेकिन ये शुरू कहाँ से हो रहा है, तो सबसे पहले हम लोग इसका स्टार्टिंग पॉइंट देखेंगे। स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ पर था मेरा, अगर आपको याद हो तो ये है मेरा स्टार्टिंग पॉइंट। स्टार्टिंग पॉइंट यानी MGM, Mahindra gateway module. यहाँ से दो वायर गए हुए हैं जो सात नंबर के, सात नंबर के पिन और आठ नंबर के पिन से। एक चीज और मैं आप लोगों को बता देता हूँ, कैन के वायर में एक और खासियत है कि जब भी किसी भी कंट्रोल मॉड्यूल में कैन के वायर लगाए जाते हैं तो ऊपर की साइड में कैन हाई होगा तो जस्ट उसके नीचे ही आपको कैन लो मिलेगा। तो ये भी एक इंडिकेशन है कि आप इजीली समझ सकते हैं। यहाँ पे आपने देखा डायग्नोस्टिक कनेक्टर है, तो ये आपका चला गया ओबीडी के अंदर, कैन हाई कैन लो, छह और चौदह कॉमन होता है। ठीक है, इसके बाद यहाँ से दो वायर निकले हैं और दो वायर गए हैं आपके ESCL में, डायरेक्टली दो वायर ESCL में गए हैं। और ESCL क्या है आपका, इलेक्ट्रॉनिक स्टीयरिंग कॉलम लॉक। इसी में दो वायर यहाँ पर ज्वाइन किए गए, कैन हाई में एक वायर ज्वाइन किया गया और कैन लो में वायर ज्वाइन किया गया। और ये ज्वाइन करके एक सिंगल वायर जो है ना आगे जाके कनेक्ट कर दिया गया है आपके MBFM के साथ में। और MBFM से दो वायर निकले हैं जो गए हैं सीधा आपके एयरबैग कंट्रोल यूनिट में, और एयरबैग कंट्रोल यूनिट के दो वायर के साथ में तो और दो वायर ज्वाइन कर दिए गए हैं जो सीधा डायरेक्टली गए हैं आपके इंजन कंट्रोल मॉड्यूल या डीजल कंट्रोल मॉड्यूल में। ठीक है, अब इसके जो ये जो पूरा का पूरा लूम एक वायर आ रहा था, यहाँ से दो वायर हमने कनेक्ट किया और सीधा चले गए ईपीएस के साथ में। ठीक है, यहीं पे वैसे ही आपका पा, पार्किंग पैसिव कीलेस एंट्री उसके कंट्रोल मॉड्यूल के साथ है। तो इस तरह से गाड़ी के अंदर आपको ये कम्युनिकेशन बनाया जाता है। अब यहाँ पे एक चीज देखेंगे, जो जो मेन कंट्रोल मॉड्यूल है, जहां भी आपका मेन कंट्रोल मॉड्यूल है, जहां पे एक्चुअली में कैन का सर्किट है, वहां पे आपको एक इंडिकेशन मिलेगा और वो मिलेगा ये रेसिस्टर का सिंबल। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये रेसिस्टर का सिंबल है और रेसिस्टर यहाँ पर लगाया गया है 120 ओम्स का, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था। तो आपको ये पॉइंट में नहीं मिल रहा है रेसिस्टर, आपको यहाँ नहीं मिल रहा है, ESCL में नहीं मिल रहा है, PKE में रेसिस्टर नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको एक कंट्रोल में, अ, MGM में रेसिस्टर मिल गया। इसके बाद में आप देखेंगे तो MBFM में आपको रेसिस्टर नहीं मिल रहा है, इसी के साथ एयरबैग में आपको रेसिस्टर नहीं मिल रहा है। लेकिन ये जो सर्किट जब एंड हो रहा है, और एंड कहां पर हो रहा है, वो एंड हो रहा है आपका इंजन मैनेजमेंट सिस्टम में, वहां पे आपको एक रेसिस्टर मिल रहा है और जो है 120 ओम्स का। तो आप अगर देखो तो यहाँ पे 120 ओम्स का एक रेसिस्टर लगाया हुआ है, दो रेसिस्टर है बेसिकली टोटल में, या एक रेसिस्टर है जो 120 ओम्स का है, ठीक है। तो EMS में लगाया गया, लेकिन बाकी किसी भी कंट्रोल मॉड्यूल में आपको रेसिस्टर नहीं मिल रहा है। तो आप सोचेंगे कि ये रेसिस्टर फिर सब जगह पे दिखाएगा क्या? सब जगह पे 120 ओम्स आएगी, क्योंकि ये दो एंड टू एंड 120 ओम्स 120 ओम्स लगा के पूरे के पूरे नेटवर्क को हमने मैप किया हुआ है। अब ये जो है ना, एक ये सिंगल पावर ट्रेन सिस्टम का जैसे हम लोगों ने बाद में देखा था, उसका मैंने आप लोगों को बताया। दूसरी चीज, ये बहुत ही सिंपल तरीका है जब हम यहाँ पर आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कैसे काम करेगा, ठीक है। तो आ, इस तरह से आपका मैप होता है। अगर ये वायर आपको, वायरिंग डायग्राम आपको मिल जाता है, ये वीडियो के जरिए आप एटलीस्ट इंजन के कैन को तो आप XUV 700 के मैप कर पाएंगे। एक चीज़ याद रखिए, मैं यहाँ पे आपको कुछ टिप्स भी देना चाहता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बोला था कि वीडियो के आखिर में मैं आपको टिप दूंगा, तो ये वो टिप है। सबसे पहली चीज़ तो कैन में जब प्रॉब्लम आए तो कैन की प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कैसे करते हैं। तो कैन की प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने का तरीका है उसका फॉल्ट कोड देखिए। ज़्यादातर फॉल्ट कोड कम्युनिकेशन रिलेटेड होते हैं, यू से शुरू होंगे। जब यू से फॉल्ट कोड शुरू होते हैं तो वो कम्युनिकेशन यानी कैन रिलेटेड होते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ समझिए कि यहाँ पे सिंगल कैन यूज़ नहीं किया जा रहा है, यहाँ पे मल्टीपल कैन यूज़ किए जा रहे हैं। तो जब मल्टीपल कैन यूज़ किए जाते हैं उस केस में हमको क्या है कि हमारा, अ, यू से शुरू किया है तो आपको वो देखना पड़ेगा कि किस जगह पे कैसे काम कर रहा है। दूसरी टिप कि वायर को जब आप चेक करें तो वोल्टेज आपको चेक करनी है इग्निशन ऑन में, और रेजिस्टेंस चेक करना है आपको बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल निकाल के, वरना आपको रेजिस्टेंस नहीं मिलने वाला है। अच्छा, इसके अंदर रेसिस्टर में प्रॉब्लम आएगी तो भी आपकी गाड़ी में प्रॉब्लम्स आ जाएंगी, और अगर वोल्टेज रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आया है तो भी इसके अंदर प्रॉब्लम आएगी। इसी के साथ साथ अगर आपको आपने चेक किया वोल्टेज और वोल्टेज दोनों जगह पे सेम आ रही है, वैसे तो देखिए टोटल में पाँच आनी चाहिए, ढाई ढाई वोल्टेज आए हाई स्पीड कैन में तो ठीक है, लो स्पीड कैन में आपको 1.8 दिख रहा है और 3.2 दिख रहा है तो भी ठीक है। लेकिन अगर या 12-12 वोल्टेज आ रही है उस केस में आपका जो सर्किट है वो शॉर्ट टू पॉजिटिव, अगर 12 वोल्टेज आ रही है दोनों जगह पर तो शॉर्ट टू पॉजिटिव होता है। अगर वो तीन तीन वोल्टेज दे रहा है, छः वोल्टेज टोटल में बन रही है, उस केस में वो शॉर्ट टू ईच अदर होता है। अगर दोनों जगह पर आपको ग्राउंड मिल रहा है उस केस में वो शॉर्ट टू ग्राउंड होता है। रेजिस्टेंस चेक करने के लिए आपको बैटरी नेगेटिव टर्मिनल निकाल के दोनों मल्टीमीटर के पिन को आपको दोनों जगह पर रखना है, दोनों वायर में, और इससे आपको रेजिस्टेंस चेक करना, ठीक है। तो ये देख दोस्तों, ये तीनों टिप आपको याद रखनी है। मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आगे आने वाले वीडियोस में हम कैन को और एक्सप्लोर करेंगे, क्योंकि ये मैंने अभी इंजन का, पावर ट्रेन का आपको कैन बताया है। आगे आने वाली वीडियोस में फॉल्ट रिलेटेड किस तरह से फॉल्ट बना है, तो किस जगह पे प्रॉब्लम्स होगी, कैसे किया, वो भी हम आपको बताते रहेंगे। वीडियो को आपको लाइक करना है, शेयर करना है। अभी तक आप लोगों को एटलीस्ट ये आइडिया जरूर आ गया होगा कि हम जब भी वीडियो लेकर आते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर होती है। तो मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ, टेक्नीशियंस फ्रेंड्स के साथ, एंड इनफैक्ट कोई भी आदमी जो गाड़ी इस्तेमाल कर रहा है उसको भी आप वीडियो भेजिए, क्योंकि उसको समझ में आना चाहिए कि गाड़ियों में सिस्टम किस तरह काम करते हैं, जिससे कि टेक्नीशियंस को वो रिस्पेक्ट देना शुरू करें। उनके काम को वो आसान नहीं समझे कि एक वायर जोड़ दिया तो भाई इतना पैसे क्यों मांग रहे हो। हमारे जो कार यूजर हैं उनको भी ये समझ में आएगा कि गाड़ियों का सिस्टम कितना कॉम्प्लिकेटेड है, उसको समझने के लिए, उसकी नॉलेज एक्वायर करने के लिए कितने साल जाते हैं, तब वो आपके काम को रिस्पेक्ट देना शुरू करेंगे, जिससे आपको भी सही आपकी मजदूरी मिलेगी। ठीक है दोस्तों, तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना है। Thank you so much. जय हिंद।